नमस्कार, मैं Drshradhavasisht आपका sabkishiksha में बेहद स्वागत करती हूँ। एक सवाल जो बार बार माता पिता हमसे करते हैं कि मैम हम जनरल कैटेगरी के हैं, यानी कि हम पति पत्नी में से कोई भी सरकारी नौकरी नहीं करता, तो क्या हमारे बच्चे का दाखिला केंद्रीय विद्यालय में हो सकता है? तो इस सवाल का जवाब है जी हाँ। कोई भी बच्चा जिसके माता पिता कोई भी नौकरी करते हैं, वह किसी भी कैटेगरी का है, उसके लिए केंद्रीय विद्यालय में दाखिले के लिए माता पिता अप्लाई कर सकते हैं। केंद्रीय विद्यालय सभी के लिए खुला है, चाहे वह भारत के बच्चे हैं, भारत में रहने वाले बच्चे हैं या भारत के बाहर के बच्चे हैं। लेकिन हम आपको बताना चाहेंगे कुछ categories हैं जिन्हें आरक्षण मिला हुआ है, इसीलिए आरक्षण की वजह से उन categories के बच्चों का दाखिला पहले किया जाता है। जैसे कि RT category के बच्चे या single girl child category, या फिर आप कह सकते हैं Army कोटा, MP कोटा, कुछ कोटा है, उनके तहत कुछ सीट्स हैं जिनमें दाखिला पहले दिया जाता है, इन कैटेगरी के लोगों को पहले दाखिला दिया जाता है और बाद में जनरल कैटेगरी के बच्चों का दाखिला होता है। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि जनरल कैटेगरी के बच्चों का दाखिला नहीं होता। मैं खुद बहुत से बच्चों को जानती हूँ जो जनरल कैटेगरी में आते हैं और जो केंद्रीय विद्यालय में पढ़ रहे हैं, कई केंद्रीय विद्यालय से पास आउट है और कईयों का अभी अभी इसी सत्र में 2019-2020 में दाखिला हुआ है। तो यदि आप अपने बच्चे का दाखिला केंद्रीय विद्यालय में 2020-2021 के सत्र में करवाना चाहते हैं और आप जनरल कैटेगरी में आते हैं तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। अपने कागजात सारे पूरे रखिए, क्योंकि सही कागजात का जमा होना सही समय पर बहुत ज़रूरी है। सही कागजात की जानकारी हमने अपनी अलग अलग वीडियोस में दी है, आप हमारी वीडियोस को देखें जिसमें हमने कागजात की जानकारी भी दी है और हमने यह भी बताया है कि कब तक केंद्रीय विद्यालय के फॉर्म आउट हो सकते हैं। आप हमारी वीडियोस को देखें, कागजात सही पूरे करें और जब भी फॉर्म निकले आप फॉर्म को भरें और सही समय पर उन्हें सबमिट करवाएं। हम आपको बताना चाहेंगे कि कक्षा पहली के फॉर्म ऑनलाइन मोड से भरे जाते हैं और दूसरी ओर से ऊपर की कक्षाओं के फॉर्म ऑफलाइन मोड से भरे जाते हैं। तो sabkishiksha टीम की तरफ से आप सभी को ऑल the very best. हम ऊपर वाले से प्रार्थना करेंगे कि आपका बच्चे का दाखिला आपके मन चाहे स्कूल में हो। अगर आप चाहते हैं कि केंद्रीय विद्यालय संबंधित हम अधिक से अधिक जानकारी आपके लिए लेकर आएं, तो आज ही sabkishiksha को सब्सक्राइब भी करें और साथ ही सब्सक्रिप्शन बटन के साथ जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना ना भूलें, क्योंकि जैसे ही हम जो भी वीडियो लेकर आएंगे उसका नोटिफिकेशन आप तक एकदम पहुंच जाएगा। अब मुझे Drshradhavasisht को इजाज़त दीजिए और फिर से कहना चाहूँगी आपका बहुत सारा प्रोत्साहन और बहुत सारे प्यार के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।